एक स्त्री को जब पता चलता है कि वो माँ बनने वाली है, तब से लेकर जब तक बच्चा बड़ा हो जाता है, या यूँ कहें कि ताउम्र, उस माँ को अपने बच्चे का किस तरह से उसे परवरिश देनी है, किस तरह से उसे संस्कार देने हैं, कैसे उसे अध्यात्म से जोड़ना है, ये विचार उनके मन में चलते रहते हैं। और हमारे इस कार्यक्रम के माध्यम से हम लगातार आपको बताते हैं कि कैसे आप अपने बच्चे की परवरिश कर सकते हैं। नमस्कार, मैं ज्योति एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आप सभी का हमारे बेहद विशेष कार्यक्रम क्या है परवरिश में। और हमारे आज के इस Episode में हम चर्चा करने जा रहे हैं एडिक्शन के बारे में। और इस बारे में तमाम जानकारी के लिए इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं महेश्वरी नाग कुमारी जी, जो पिछले 27 सालों से pssm से जुड़ी हुई हैं, जिसके साथ वो फाउंडर हैं पिरामिड बाल विकास की। उन्होंने एमएससी की है चाइल्ड डेवलपमेंट पर। तो चलिए मिलकर Maheswari जी का स्वागत करते हैं। Maheswari जी, बहुत स्वागत करूंगी कार्यक्रम में आपका।
धन्यवाद।
Maheswari जी, जैसा कि हमारे कार्यक्रम की शुरुआत में हमें अक्सर सवाल आते हैं और वो सवाल हम सुनते हैं, तो चलिए सबसे पहले सवाल जानते हैं।
बच्चों में आजकल एडिक्शन ज़्यादा होने लगे हैं, इसकी वजह बताएं।
तो Maheswari जी, जैसा कि हमारे पास बहुत सारे सवाल आते हैं और Parents का भी ये जानना ही होता है कि कैसे एडिक्शन जो है वो क्या होती है, लेकिन आप बच्चों की काउंसलिंग करते हैं, आपके पास ऐसे बहुत सारे बच्चे आते होंगे जिनको किसी भी तरह की कोई भी एडिक्शन लग जाती है, तो ऐसे में आप कैसे Parents को या बच्चों को समझाते हैं या कैसे उनकी काउंसलिंग करते हैं, चाहूँगी इसके बारे में आप बताएं।
ज़्यादातर केसेस Gadgets का एडिक्शन, मोबाइल हो या वीडियो गेम्स हो, ज़्यादातर इंटरनेट पे बिताना, अपने वो दुनिया में खो बैठ के रहना, वो सब। और दूसरी तरह आता है ज़्यादा जंक फूड का आदत होना, बाहरी खाने का ही आदत है, जंक फूड वो भी हेल्दी चॉइस जो नहीं है, इंस्टेंट फूड पे डिपेंड होना, उस तरह का। और तीसरा है ज़्यादातर फ्रेंड्स के साथ ही बिताना। एक उम्र के बाद, स्पेशली टीनेज के बाद, आ, पीर का इन्फ्लुएंस ज़्यादा रहना, पीर का बात ही मानना, Parents का नहीं सुनना, बाहर ही ज़्यादा रहना, इस तरह का ज़्यादा आता है। और यहाँ पे दोनों का रोल होता है, Parents और ये बच्चों का। क्योंकि अगर हम ये मोबाइल एडिक्शन का ही लीजिए, मोबाइल या Gadgets, वीडियो गेम्स का, बचपन में वो आदत कौन डाला है?
हम्म।
बच्चा जब पैदा हुआ है उसको मोबाइल क्या पता है, वो टीवी क्या पता है, वो वीडियो गेम्स क्या पता है।
हम्म।
या वर्किंग Parents या घर में जिसको पेशेंस नहीं है, वो लोग ज़्यादातर क्या करते हैं, बचपन में वो छोटा उम्र में माने मंथ्स बेबी को टीवी दिखाने दिखाते हुए खाना खिलाते हैं, नहीं तो मोबाइल एक टैब ऑन करके उसको खाना खिलाते हैं। तो धीरे धीरे वो बच्चा वो उस चीज़ के लिए आदत पड़ जाते हैं। ऐसा हो जाता है, वो Parents ही आके बाद में बोलते हैं विदाउट वीडियो गेम या कुछ वीडियो नहीं चलाए तो मेरा बच्चा, बेटा या बेटी नहीं खा रहे हैं।
नहीं खाते खाना।
बाहर कहीं पे हम लोग लेके जाने समय बहुत प्रॉब्लम हो रही है, वहाँ पे टेबल मैनर्स नहीं रहता, होटल में भी फ़ोन ऑन रहेगा, वो खाना खा रहेगा। लेकिन वहाँ पे ज़्यादा हम बात करें तो उसका घर में मोहल्ला ऐसा रहता है, हस्बैंड फ़ोन पे लगे रहता है, उसका सास ससुर टीवी चलाते हैं, वो देखते रहे, उसे वैसा बिजी रहते हैं और ये फ़ोन पे लगे बात करती रहती है। तो वो क्या ऑब्जर्व कर रहे हैं घर में? तो हर प्रेजेंस है लोगों का, लेकिन वो यहाँ पे उनके साथ नहीं है, फिज़िकल प्रेजेंस ही है उसका। तो उसमें वो भी क्या धीरे धीरे अपना अटेंशन वो मोबाइल गेम्स में, नहीं तो वो वीडियोस में अपना इमोशनल सिक्योरिटी वो जो चाहिए उसको, वो इमोशंस, वो हैप्पीनेस वहाँ ढूँढने लग जाता है। वो भी रहता है कभी कभी इमोशनल डिपेंडेंसी के लिए ज़्यादा मूवीज़ या कुछ देखना वो भी। तो ये सब Parents को ही बचपन में किस तरह का आदत डाल रहे हैं हम, बचपन वो टाइम लेके हम खाना खिला रहे कि नहीं, अगर हमें कहीं पे जाना है, नहीं तो हमारा फ्रेंड्स घर आया तो हम उसके साथ टाइम बिताना है, तो कुछ मोबाइल ऑन करके दे दिया तो वो अपना दुनिया में रहेगा, हमको कुछ डिस्टर्ब नहीं रहेगा करके तब भी हम दे देते हैं। तो यहाँ पे क्या सच में आपको ऐसा सिचुएशन है, आप उसको टाइम नहीं दे सकते हो, उसका डिस्टर्बेंस नहीं रहना, तो उस टाइम में हम क्या करना चाहिए, उसको कुछ अलग एक्टिविटी में रखना चाहिए, हाँ, बिज़ी इन्वॉल्व करना चाहिए।
रखना चाहिए, बिजी इन्वॉल्व करना चाहिए।
तो उसको आर्ट में डाल सकते हैं, कुछ पेपर्स दे के, चार्ट पेपर डाल के उसको कुछ आर्ट करने के लिए, नहीं तो कुछ ड्राइंग्स करने के लिए, कलरिंग करने के लिए कुछ दे सकते हैं। खाना खिला रहे हैं तो खाने वो क्या खा रहे हैं, क्या क्या हम खिला रहे हैं, वो टेस्ट के एंजॉय करना, एक ग्रैटिट्यूड। ये फार्मर कितना किसी भी हालत में, किसी भी सीज़न में वो कितना कष्ट करके वो खाना उगाया था, हमारा प्लेट तक पहुंचाया, वो सब बताना है, वो ग्रैटिट्यूड फील करने का सिखाना है। खाना खाते समय खाना ही खाना चाहिए, माइंडफुल ईटिंग, जैसा हम माइंडफुल ब्रीदिंग या meditation का बात कर रहे हैं, वहाँ पे माइंडफुल ईटिंग सिखाना है, खुद हम करना चाहिए हमको। खाना खाते समय सब टेबल पे बैठ के आपस में बात करते हुए, वो फूड के बारे में बात करते हैं, उसका इम्पोर्टेंट न्यूट्रिटिव वैल्यूज़ के बात करते हुए खाए तो वही बच्चा भी सीखेगा।
सीखेगा।
यहाँ पर एक बात मुझे याद आई, सम ऑफ my friend, उनकी एक बेटी है जो अभी शायद ढाई से तीन साल की है। उन वो अक्सर मुझे फ़ोन करती है और उसकी एक ही शिकायत होती है, बहुत नॉटी बच्चा है, बहुत ज़्यादा नॉटी बच्चा है। मतलब वो हमेशा मुझे कहती है कि सुबह होते ही गायब हो जाती है, घर में बाहर चली जाती है, कहीं घूमने चली जाती है, किसी के घर चली जाती है, कई बार मंदिर लेकर गए हैं तो मंदिर अकेले चली जाती है। तो अब उन्होंने क्या किया, अपने बच्चे को घर में कैद किया। कैसे कैद किया? उन्होंने अपने बच्चे को सिर्फ और सिर्फ टीवी के साथ इन्वॉल्व रखा कि वो सुबह उठते ही अच्छा अच्छा कहीं नहीं जाना तो कोको मेलन देख ले, अच्छा अच्छा कहीं नहीं जाना तो ये देख ले। तो वो अब वो बच्चा ऐसा हो गया है कि वो बिना टीवी के नहीं रहता है। अगर घर में दस लोग बैठे हैं तो दस लोगों को बैठकर उसके साथ कोको मेलन ही देखना पड़ता है या बच्चों की कोई एड ही या नाटक ही देखना पड़ता है। ऐसी परिस्थिति उस छोटी सी बच्ची के साथ बन गई है। अब वो उस बच्ची को कैसे उन चीज़ों से बाहर निकाले, कैसे उसको टीवी की जो उसे एक एडिक्शन कह सकते हैं, एडिक्शन लग गई है, कैसे उससे बाहर निकालें, चाहूँगी इसके बारे में आप ज़रूर बताएं।
आपका सवाल में ही जवाब भी है। आप ही बोले थे वो बाहर जाना चाहती है, मंदिर जाना चाहती है, अड़ोस पड़ोस से मिलना चाहती है, थोड़ी देर बाहर खेलना चाहती है। तो यहाँ बात है सबूरी का, यहाँ पे पेशेंस पेरेंट्स का। अगर वो माँ बाप ये सब नहीं कर पा रहे तो घर में कोई दादा दादी है तो उसके साथ उसको बाहर भेज सकते हैं, थोड़ी देर वो खुद पार्क ले सकते, लेके जा सकते हैं, नहीं तो कोई अपना फ्रेंड्स कुछ है तो उसी किसी के साथ वो भेज सकते हैं। तो वो जो बच्ची चाहती है उसके लिए टाइम अलॉट करना है। अरे इतना देर हम मंदिर जाके आएंगे, इतना देर हम बाहर खेलेंगे, बाद में हमको और कुछ भी करना है, ये भी सीखना है, ड्राइंग भी करना है, ऐसा उसको बातों में लगा के थोड़ा वो एक आदत डालना चाहिए हमको, हर एक चीज़ पे इतना टाइम कर सकते हैं करके। तब वो वो एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व रहे तो वो पूरा टाइम टीवी देखना कि नहीं। यहाँ पेरेंट को सुधरना है एक्चुअली। पेरेंट अपना टाइम अच्छे से अलॉट करके वो बच्चे को लिए टाइम देना चाहिए, फिजिकल प्रेजेंस देना चाहिए, नहीं तो किसी के साथ भेजना चाहिए। वही है यहाँ पे।
Maheswari जी, इसके साथ ही अगर आजकल के समय की बात की जाए तो टेक्नोलॉजी का ज़माना है, बच्चे किसी भी चीज़ का एक्स्ट्रा यूज़ कर रहे हैं, फ़ोन में वो कुछ भी देख रहे हैं, तो अगर उन्हें रोका टोका जाए तो वो बोलते हैं कि हम उसे समझ रहे हैं, हम वो देख रहे हैं, हम वो जान रहे हैं। लेकिन पेरेंट्स कैसे समझें कि वो जो देख रहे हैं वो उसका सही इस्तेमाल कर रहे हैं या वो कुछ गलत कर रहे हैं? इसके बारे में मैं चाहूँगी आप हमारे दर्शकों को बताएं।
ये तो मेरा घर का ही एक एग्जाम्पल बताती हूँ। मेरा बड़ी भाभी जब भी वो उसका बेटा कुछ फ़ोन देख रहा है या कंप्यूटर देख रहे हैं तो वो बहुत अच्छा कंप्यूटर देख रहे हैं, कंप्यूटर पे सीख रहे हैं, कंप्यूटर पे काम कर रहे हैं, बहुत खुश हो जाती थी। लेकिन वो ज़्यादा वीडियो गेम्स खेलता था, ज़रूरत से ज़्यादा वीडियो गेम्स। इसको भाभी को समझ में भी नहीं आया कि वो वीडियो गेम्स है, वो कुछ लर्निंग मोड का नहीं है, तो वो नॉलेज नहीं है उसको बिल्कुल। इसलिए पेरेंट्स को भी सब समझना चाहिए इस फास्ट ग्रोइंग टेक्नोलॉजी में वीडियो गेम क्या होती है, सीखने का क्या है, क्या कौन सा ऐप कुछ सच में वो सीख रहा, कुछ कोर्स सीख रहा, बैठना चाहिए उसके साथ थोड़ी देर। अच्छा देखने दो, मैं भी देखूंगा क्या सीख रहे हो आप, मुझे भी थोड़ा देखना है, मुझे भी थोड़ा उसमें नॉलेज पाना है, ऐसा माने चेकिंग, उसको पुलिसिंग करता है या पकड़ा टाइप का नहीं, और मैं भी देखना चाहती हूँ, मैं भी सीखना चाहती हूँ, ऐसा करके मुझे सिखाओ इंटरनेट यूज़ करना, कुछ ना कुछ बहाना बना के उसके साथ टाइम देखना है वो क्या देख रहे हैं।
नॉलेज पाना है।
अगर उसको समझ में नहीं आया, किसी से पता करना चाहिए वो क्या है, वो क्या होता है, किस तरह का वो देख रहा है, उसका हस्बैंड या किसी घर में रहे कोई फ्रेंड्स के साथ, किसी के साथ डिस्कस करके वो जानना चाहिए। और बाद में वो बच्चे से नेक्स्ट वो क्वेश्चन कर सकती है, क्या आप ओके कल बोल रहे थे आप ऐप में कुछ नया सीख रहे हो, तो क्या सीखा आपने, ऐसा करके सवाल बोले तो अच्छा मम्मी को भी आजकल पता चल रहा है, फादर को भी पता चल रहा पता चल रहा है, अच्छा अभी मेरा नाटक नहीं चलेगा करके।
हाँ, इंटरेस्ट ले रही है वो।
See technology is not wrong. बहुत सारे लोग जो आजकल उसको जाने के लिए टाइम नहीं है, नहीं तो पैसा नहीं है ऐसा खर्चा करके डायरेक्ट गुरु से सीखने के लिए। म्यूज़िक हो, इंस्ट्रूमेंट हो, वोकल हो, डांस हो, कुकिंग क्लासेस हो, वो सब वो मोबाइल में देख के, इंटरनेट में, यूट्यूब में देख के सीख रहे हैं। माने नॉलेज आप कमा सकते हो, लेकिन कितना हद तक वो एक हम देखना चाहिए, सच में वो नॉलेज दे कमा रहे हैं या ऐसा खो बैठ के गेम्स में या इंटरनेट में जा रहे हैं। वो ये काबू रखे तो उसको बैन नहीं करना, ये मोबाइल मत सीखो या नहीं तो वो ऐप में मत रहो, कंप्यूटर क्यों इतना टाइम कंप्यूटर पे ही बैठते हो, नहीं, क्या देख रहे कितना टाइम, लिमिटेड है, लविंग लिमिट्स रखना चाहिए।
हाँ, उसे लिमिटेड कर देते हैं। हाँ।
आपको ये होमवर्क भी है ना, कल ये प्रोजेक्ट भी सबमिट करना है ना, तो कितना आप इसी टाइम पे यही पे बैठोगे। आप खुद पढ़ाई भी बुक से भी पढ़ाई करो ना, एक्स्ट्रा जो इन्फॉर्मेशन है वो इत, इतना टाइम में मिल जाएगा ना आपको करके कॉशन देता रहना चाहिए वहाँ पे उसको, तो उसको मालूम हो जाएगा अच्छा मेरा पेरेंट्स को भी सब मालूम है, अपना होमवर्क सब टाइम डिवाइड उसको ही आप बोलो आप कितना देर बाहर खेलना है आपका फ्रेंड्स और सब आपका फिजिकल एक्सरसाइज के लिए, तो कितना आप कितना देर आपको खेलने के लिए चाहिए, होमवर्क के लिए कितना टाइम चाहिए, आपको एग्ज़ाम्स के लिए प्रिपेयर करना है वो कितना टाइम, अच्छा अभी चलो इंटरनेट का या ये मोबाइल या Gadgets कुछ का, तो ऐसे टाइम डिवीजन उन्हीं से करवाना चाहिए। तब वो वो लिमिटेड पीरियड में देखना, जो चाहिए उसी को ढूंढ के वहीं पे रुकना, वो आता है उसको।
जी। Maheswari जी, इसके साथ ही कई बच्चे ये कहते हैं कि एक बार तो लाइफ में हमें अल्कोहल ट्राई करना है, और वो एक बार का ट्राई कब लाइफ टाइम में बदल जाता है, कब वो फैंटेसी जो है वो उनकी आदत बन एडिक्शन हो जाता है, इसका पता नहीं चलता है। ऐसी परिस्थिति अगर किसी भी Parents के सामने आए कि उनके बच्चे इस परिस्थिति से गुजर रहे हैं, तो क्या Parents कर सकते हैं?
या ये जनरली ये डिफ़िकल्ट क्वेश्चन क्यों बोलती हूँ बोले तो आजकल के ज़माने में Parents ही ऐसा बहुत सारे लोग हैं उसको लाइफस्टाइल समझ रहे हैं।
हम्म, बिल्कुल।
अल्कोहल लेना वो सब सोशलाइज्ड एक्टिविटी हमारा सोसाइटी में चलता है, हमारा घरों में हाँ पी लेता है, घर है, तो वहाँ पे वो एडिक्शन ही नहीं समझ रहे हैं, खुद एडिक्शन नहीं समझ रहे वहाँ पे दारू का क्या असर होता है, किस उम्र में लेना है।
ओकेजनली पी लेता है। हाँ। हम्म। हाँ।
एक्चुअली सेटल होने के बाद कभी-कभी अकेशनली टेस्ट के लिए, एंजॉयमेंट के लिए ले रहे हैं तो ठीक है, लेकिन किस उम्र से वो शुरू कर रहे हैं वो भी एक बात बनता है।
हम्म। तो हम्म।
तो क्या Parents अगर कोई बच्चा ऐसा ट्राई करना चाहता है ऐसा, तो वो लोग ही एक उम्र आने के बाद एडोलसेंट एज में खुद डिस्कस करना चाहिए उसका क्या असर रहता है।
हम्म।
वो टेस्ट करना चाहते हैं, Parents ही खुद उसको वो एक बार टेस्ट करवा सकते हैं।
हम्म।
अगर सच में उसका उम्र मेजर हो गया था, वो अभी वो, वो उसके लिए तरस रहा था, वो एक्सपीरियंस करना चाह रहा है तो, तो खुद उसको एक्सपीरियंस दिलवा सकते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो अच्छा इसमें देखिए आप अल्कोहल लेने के पहले आपका क्या फीलिंग्स हैं, किस तरह है, आपके मन पे ऊपर काबू है, अल्कोहल लेने के बाद किस तरह है, वो डिफरेंस उसी को नोटिस करने के लिए हम उसको बोल सकते हैं। तो वैसा भी हम समझा सकते हैं।
हम्म।
और बोलना है अभी वो पढ़ाई होना है आपका, सेटल होना है, ये सब भी है, तो आप ज़्यादा टाइम उसके ऊपर देना है, तो आप कम्प्लीटली कॉन्शियस रहना, कॉशियस रहना, तो आपको ये आदत में चले गए तो वो सब कुछ नहीं कर पाओगे, आपका फोकस इधर नहीं रहेगा करके सब समझाना चाहिए उसी को।
हम्म। हम्म।
देखो अल्कोहल जो लिया था उसका क्या हालत है, वो जो रेगुलर ले रहे हैं उसका Health कैसा है, एग्जाम्पल्स उसी को पूछना था।
हम्म। एग्जाम्पल्स के साथ। हम्म।
उसका फ्रेंड्स हो या किसी सीनियर को उसने देखा होगा, वो एग्जाम्पल्स उसी को, माने वहाँ पे आप इन्वॉल्व कर रहे, एक फ्रेंडली डिस्कशन जनरेट करना चाहिए।
हम्म।
तो खुद महसूस करे कि अल्कोहल एक लिमिट से ज़्यादा लिया तो किस तरह एडिक्शन बन जाते हैं, बाद में लोग वैसे उससे बाहर कैसे नहीं आ पा रहे हैं, तो then वो खुद समझेगा वो एडिक्शन बहुत डिफ़िकल्ट होता है उससे बाहर आने का करके।
हम्म। हम्म। Maheswari जी, आजकल के समय की अगर बात की जाए तो ज़माना बहुत आगे निकल गया है। कई तरह के ऐप्स आ गए हैं, गेम्स के ऐप आ गए हैं जिनमें कई तरह का लालच दिया जाता है और बच्चे उस जंजाल में फंस जाते हैं। और बच्चों को वो गेम खेलनी है, गेम खेल के हमें पैसा कमाना है, गेम खेल के हमें ये करना है। छोटी सी उम्र में बहुत कुछ करने की जो इच्छा आजकल के समय में जाग गई है, इससे Parents को भी कई तरह की प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। ऐसी परिस्थिति में वो कैसे डील कर सकते हैं?
या ये जो ऑनलाइन चीटिंग जो होता है ऐप का, वो गेम्स में किस तरह का गेम वो खेल रहे हैं, वो सब, वो Parents से उसको कॉशन देना चाहिए।
हम्म। ऐप का। हम्म। हम्म, हम्म। अच्छा।
ऐसा ऐसा कुछ आया तो ऐसा पूछा तो आपको नहीं बताने का ओटीपी वगैरह, नहीं तो ऐसे इस तरह का ऐप अच्छा नहीं है करके।
हम्म।
इसलिए एक मॉनिटरिंग, Parents का मॉनिटरिंग होना चाहिए, माने एक पुलिसिंग टाइप का नहीं होना चाहिए, उसको हेल्प करने का सपोर्टिव सुपरविजन, सुपरविजन चाहिए, माने सपोर्टिव सुपरविजन।
ज़रूरी है। हम्म। हम्म।
अगर आप ऐसा कर रहे हो ना तो देखिए ऐसा वो लोग पूछ सकते हैं, ऐसा एग्जाम्पल्स उसको बताना चाहिए, वो जो हुआ था वो कहानियाँ उसको सुनाना है, वो वीडियोस दिखाना है ताकि वो समझ सके। और कभी-कभी क्या होता है, एक डेंजरस ऐप्स भी हो रहे हैं आजकल, वो सुइसाइड तक लेके जाना। अब रिसेंट हम लोग देखे थे वो तमिलनाडु का केसेस, वो सब ब्लू व्हेल I think उसका नाम ब्लू व्हेल।
हम्म, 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 ब्लू व्हेल, हाँ जी, जी।
तो किस तरह का गेम्स वो खेल रहे हैं, किस तरह का वो लोग इमोशनल पैटर्न बना रहे हैं अपना बच्चों का, वो सब भी हमको देखना चाहिए, सुपरविजन करना चाहिए। और उसके साथ सब कुछ दिखाना है। जो मैंने जो एग्जाम्पल्स कुछ आया था टीवी पे, कुछ न्यूज़ आया था, उस तरह का उसको दिखाना चाहिए कुछ। मैंने ये सब देखे तो वो और बिगड़ जाएगा करके नहीं, वो सब बताए तो ही उस तरह, क्योंकि बहुत आजकल देख रहे हैं दस लाख जस्ट वो ऐसे खेलते हुए ओटीपी बता दिया तो दस लाख पैसा उनका पेरेंट्स का, हाँ ऐसा, तो वो सब उसको बताना चाहिए।
हम्म। हाँ, वो बहुत न्यूज़ आते हैं जी।
हाँ नहीं नहीं मैं केयरफुल हूँ, नहीं बताया तो भी इतना केयरफुल रहे तो भी इस तरह का ऑनलाइन चीटिंग हो रहा है, वो सब एग्जाम्पल साइट करके वो ऐसा सर्च करो क्या क्या केसेस आया उसी को ढूंढने के लिए बोल सकते हैं।
हम्म।
अच्छा तो ऐसा ऐसा, तो वो जागरूक रहे, इस तरह के
जी, बच्चे एग्जाम्पल से ज़्यादा अच्छे से समझ पाते हैं उन चीज़ों को।
समझ पाते हैं।
जी। Maheswari जी, आजकल के समय का जो रूल है और वो बहुत अच्छा भी रूल है कि हम दो हमारे दो, लेकिन कई घरों में देखा जाता है कि हम दो हमारे दो को इतनी अटेंशन दी जाती है कि वो हर रिश्ते में अटेंशन पाना चाहते हैं, हर रिश्ते में उन्हें खुद के लिए इम्पोर्टेंस चाहिए। मुझे मेरे पेरेंट्स इंपॉर्टेंस देते हैं, मुझे यहाँ भी मेरे दोस्त भी इंपॉर्टेंस दे, मैं किसी रिलेशनशिप में हूँ मुझे वो बंदा भी इंपॉर्टेंस दे। तो ये जो अटेंशन सीकर इंसान बन गया है, उसे अटेंशन ही अटेंशन चाहिए। कैसे उस बच्चे को उस अटेंशन से बाहर निकालें कि इतनी अटेंशन उस बच्चे को नहीं मिल पा रही है और वो परेशान हो रहा है, तो पेरेंट्स कैसे इसमें रोल अपना निभा सकते हैं, इसके बारे में आप बताएं।
या यहाँ पे क्या है, हम ही खुद ऐसा आदत कर देते हैं बच्चों को, you are the lord, you are the king queen. सही है, कितना उम्र तक, एक पाँच साल तक का, क्योंकि मैं जो भी चाहता हूँ मुझे मिलता है, ये सृष्टि में सब कुछ कम्प्लीटली अबंडेंट हूँ, जो भी, तब तक। बाद में धीरे धीरे बताना है शेयरिंग केयरिंग के बारे में। और आप बाहर लेके गया बाकी बच्चों के साथ मिलवा के उनको वो टॉय शेयर करने के लिए, उसका चीज़ें शेयर करने के लिए खुद आदत करना चाहिए। वो नहीं मेरा बच्चा ये सब नहीं शेयर करेगा, वो वो पूरा पैकेट खा लेगा, पेरेंट्स ही खुद ऐसा बताते हैं, वो पूरा पोर्शन वो वही खाना चाहता है, नहीं शेयर करने के लिए दूसरों को उसका ये शेयर करे, ये उसका ये शेयर करे और उसका दूसरों का ले, इस तरह का आदत हमको ही करना चाहिए।
हम्म। हम्म। शेयर।
और कंपैरिजन करना है, किसके साथ करना है, उसके साथ उसका बेटरमेंट के लिए करना चाहिए।
हम्म।
अब आप 80% कमाए हो ना, नेक्स्ट आप 90% के लिए कैसे कोशिश कर, मैंने 80% मिल गया अच्छा ना, 90 तो हो गया, दुनिया पूरा पा लिया टाइप का नहीं, उसको उससे उस अच्छा सा टारगेट रखना चाहिए। उस तरह उसको थोड़ा गाइड करके, कंपैरिजन्स किसी दूसरे से नहीं, और आप ही बहुत अच्छे हो करके भी नहीं, सारे बच्चों को माने जितना आपका बच्चा में टैलेंट है, उतना ही बाकी बच्चों में भी टैलेंट है।
हम्म।
वो इसमें कुछ टैलेंटेड है, एक इसमें, दूसरा यूनिक है उनका, उसका कुछ टैलेंट उसका दूसरा चीज़ पे, वो समझाना चाहिए। आप वायलिन बहुत अच्छा प्ले करते हो देखिए, लेकिन वो बहुत अच्छा गाता है, नहीं तो ये अच्छा ड्राइंग कर, माने अच्छा बच्चे को समझना है, ओके मैं इसमें जितना टैलेंटेड हूँ वो भी उसमें बहुत टैलेंटेड है, मुझे जितना अटेंशन मिल रहे हैं उसको भी उतना ही अटेंशन, क्योंकि उसके पास भी टैलेंट है।
हाँ। हम्म। मिल रहा है। हम्म।
तो वो दिखावा पेरेंट्स ही कर सकते हैं, माने उसको दिखाना चाहिए।
हम्म।
हर एक का अपना अपना इम्पोर्टेंस होता है, हर एक का एक अटेंशन होता है, वो देना ही है, वो रेस्पेक्ट करना ही है करके।
हम्म।
तो इस तरह इससे भी फर्स्ट पेरेंट्स कितना हद तक मेरा ही बेटा सब में आगे रहना, वो उससे पेरेंट्स को बाहर आना चाहिए।
हम्म। हम्म।
हर एक का एक यूनिकनेस है, जैसा मेरा बेटा का दूसरों का भी वैसा है।
हम्म।
इस टैलेंट को कितना आप एंकरेज कर रहे हो, उसका टैलेंट को भी आप अप्रिशिएट करो, अपना बच्चे के सामने ही अप्रिशिएट करो।
बिल्कुल।
और बच्चा भी कुछ बुरा किया उसको आप छोड़ के जो अच्छा किया उसी को तारीफ़ करना, नहीं तो सिर्फ उसका अच्छाइयों का ही तारीफ़ करके ये इस पे ध्यान नहीं देना, नहीं तो वो अच्छा ही किया तो तब तारीफ़ नहीं करके कुछ बुरा करे तो तुरंत उस पर बात रिएक्ट करना, वो दोनों भी सही नहीं है।
हम्म। रिएक्ट कर देना। हम्म।
वहाँ पे अटेंशन हर वक्त पे, अगर थोड़ा भी उसने सफलता पाया तब भी उसको अप्रिशिएट करना चाहिए।
हाँ, बिल्कुल।
कंप्लीट नहीं कर पाया लेकिन इतना तो सफलता कोशिश किया, वो प्रयास किया।
कोशिश की, प्रयास किया।
ऐसे दूसरों का भी अच्छा वो भी बहुत अच्छा प्रयास किया उसने भी, अच्छा बहुत आपको कंपटीशन दिया था वो रनिंग में, तो अच्छा अच्छा जो वहाँ पे ज़्यादा अभ्यास किया उसका जीत होता है, अभी मेरा हुआ नेक्स्ट उसका भी हो सकता है, तो वो सिखाना चाहिए हमको।
हम्म। हम्म। उसका भी हो सकता है। हाँ।
अच्छा आप जीत लिया, आप ही है दुनिया में, ऐसा नहीं, आप जीत लिया नेक्स्ट टाइम कौन अभ्यास ज़्यादा करेगा तो उसको भी चांस है, वो भी जीतेगा, ऐसा। तो हर वक्त उसको सही गलत का हम बताना चाहिए।
तो बिल्कुल मैम, बहुत सारी बातें हैं जो आपसे करनी है, सवालों का पूरा पिटारा है, लेकिन हमारे पास अक्सर समय का अभाव रहता है। तो मैं चाहूँगी कि आप जाते-जाते हमारे पेरेंट्स को, हमारे बच्चों को जो टिप्स के ज़रिए आप समझाते हैं वो ज़रूर दें।
या तो अभी इस Episode में हम एडिक्शंस के बारे में बात कर रहे हैं। तो एडिक्शंस क्यों, कब हो रहे हैं, कैसे हो रहे हैं, उसको अभी अभी जितना हम डिस्कस किया उसमें क्या है कि अटेंशन नहीं देना, कितना समय वो यूज़ कर रहे हैं, कितना समय स्पेंड कर रहे हैं उस पर, और कितना तक उसके लिए सही है उस उम्र के लिए, वो नहीं देखने की वजह से हो रहा है। तो हम क्या हर एज में बच्चा का कुछ ना कुछ एडिक्शन रहता है, वो मोबाइल हो या बाहर खेलने का हो, फ्रेंड्स के ऊपर ज़्यादा डिपेंडेंसी हो या पेरेंट्स के ऊपर ही ज़्यादा डिपेंडेंसी हो। हमको हर एक बार देखना चाहिए, कॉशियस रहना चाहिए, फियरफुल नहीं, कॉशियस रहना चाहिए, कितना सही है, कितना देना है। ज़्यादा आप आपके पास पैसा है, वो बिना मांगे बहुत सारे उसको दे रहे हो, ऐसा addiction of toys, the getting the first thing, the best thing, वही मुझे मिलना चाहिए, it is also one kind of addiction. तो वो क्या है, कितना दे रहे हो, कब दे रहे हो, क्यों दे रहे हो, और टाइम स्पेंड कर रहे हैं आपका बच्चा, कितना टाइम किस पे स्पेंड कर रहे हैं, तो वो हर वक्त हमको चेक करना चाहिए। बिकॉज़ इसीलिए पेरेंटिंग बहुत joyful at the same time बहुत आपको पेशेंस रहना चाहिए, आपका बच्चों को सही संस्कार देने का श्रद्धा भी आपको रहना चाहिए।
बिल्कुल Maheswari जी, जब भी स्टूडियो में आते हैं तो बहुत सुंदर बातें, बहुत सारी बा-, प्यारी बातें आप हमारे दर्शकों को बताते हैं, तो इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
जब एक स्त्री माँ बनती है तो वो अपने आप में पूर्ण हो जाती है, लेकिन जब वो माँ बनती है तो कई जिम्मेदारियाँ, कई खुशियाँ, कई ऐसी चीज़ें भी सामने आती हैं कि कई बार वो अपने पेशेंस खो देती हैं। लेकिन पेशेंस रखने होंगे ताकि हम अपने बच्चे की अच्छी परवरिश कर सकें, हम अपने बच्चे को सही और गलत का फ़र्क समझा सकें। उससे पहले हमें खुद सही और गलत का फ़र्क समझना होगा। हमारे इस कार्यक्रम में हमारा यही प्रयास रहता है कि हम आपको बता सकें कि क्या है परवरिश और कैसे कर सकते हैं हम अपने बच्चे की परवरिश। हमारे आज के इस एपिसोड में बस इतना ही। बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए pmc hindi. नमस्कार।
pmc hindi बदले जीवन, बदले जीवन, घर घर में सत्य का दर्शन, सत्य दर्शन।